नमस्कार, pro kabaddi में जो उनहत्तर नंबर मैच जयपुर पिंक पैंथर और पुनेरी पलटन के बीच में तेरह जनवरी को आठ पीएम पर खेला जाएगा, इसको हम डिटेल के साथ कवर करेंगे। रिसेंट फॉर्म प्लेयर सेट्स और बनाएंगे दोस्तों आपके लिए एक विनिंग टीम। तो उससे पहले अब तक अगर आपने मुझे ज्वाइनिंग नहीं किया है टेलीग्राम के ऊपर तो आप बड़ी चीज़ें मिस करेंगे। बिना देरी के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से ज्वाइन कीजिएगा और लाइक के साथ आगे बढ़िएगा अपने भाई को मोटिवेट करने के लिए। रिसेंट फॉर्म देखें तो यहाँ से पुनेरी पलटन ने अब तक दस मैच खेला है। इस श्रृंखला की ये सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है जिसने नौ विनिंग की है और एक मैच इसका अब तक लॉस हुआ है। वहीं जयपुर पिंक पैंथर का देखें तो दस मैच खेला है, छः विनिंग की है, दो लॉस आ रहा है, दो इसका टाई जा रहा है। तो यहाँ से दोनों टीमें भाई लगभग एक जैसी आती हैं, तो मैच आएगा आज डबल साइडेड। आपको गाइस यहाँ से ध्यान में देना है, जिस टीम का वीकनेस और स्ट्रॉन्गनेस आपको पता है तो वैसे आप खुद से टीम क्रिएट कीजिएगा, ठीक है। हेड टू हेड देखें तो जो लास्ट हेड टू हेड दोनों टीमों ने खेला था, यहाँ से पुनेरी पलटन ने भाई सैंतीस और तैंतीस के अंतराल के साथ चार पॉइंट के साथ वॉन किया था। लगभग यहाँ से आपको डिफरेंस ज़्यादा नज़र नहीं आएगा, तभी बोलता हूँ कि आज आपको ज़्यादा जो फोकस है वीकनेस और स्ट्रॉन्गनेस पे करना है। किस टीम की क्या वीकनेस है, क्या स्ट्रॉन्गनेस है, वो मैं आपके आगे चल के क्लियर करूंगा। और लास्ट हेड टू हेड में जो हमें परफॉर्मर बढ़िया देखने को मिला था, असली में यहाँ से हालांकि एम्प्टी रेड इनका काफ़ी ज़्यादा गया था, बट फिर भी काफ़ी अच्छा खेले थे। आठ इनका यहाँ से रेड किया था, ठीक है, और दो इनका रेड बोनस का पॉइंट आया था, आठ इनका रेड का पॉइंट आया था, टोटल यहाँ से दस पॉइंट आए थे, ठीक है। ये वो पॉइंट है जो टीम के टोटल होते हैं, ठीक है। अगर फैंटेसी स्कोर देखें तो यहाँ से सतासी कर रहे हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनका रेट आज आपको दस प्लस का मिलेगा, इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है। मोहित ग्वाट काफ़ी ज़्यादा अच्छा खेले थे, लगातार अच्छा खेला है इन्होंने, हर टूर्नामेंट में अच्छा खेलते हैं। मोहित को भाई यहाँ से पांच रेड किया था, इनका अंकुश के सामने परफॉर्मेंस हमें काफ़ी ज़्यादा गजब का देखने को मिला था। दो इनका टैकल देखने को मिला था, एक इन्हें बोनस का पॉइंट मिला था, टोटल आठ पॉइंट अर्न किया था और फैंटेसी देखें तो छियानवे किया था। इसके बाद मोहम्मद चाइनीज जो कि टोटल एक सौ पाँच फैंटेसी कर रहे हैं, मतलब यहाँ से मोहित ग्वाट के मुकाबले में ज़्यादा फैंटेसी कर रहे हैं क्योंकि इन्होंने टैकल्स दो ज़्यादा किया था, ठीक है। यहाँ से मोहित ग्वाट ने दो टैकल किया था और जी चार टैकल करते नजर आए थे। तो यहाँ से ये तीनों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन तीनों को आप ज़्यादा टीमों के लिए ट्राई कीजिएगा सेफ खेलने के लिए। तो अभी बात करते हैं भाई प्लेयर से पहले दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग सेवन के बारे में। जयपुर पिंक पैंथर के लिए अंकुश खेलेंगे लेफ्ट कॉर्नर पर, इसके बाद रिजा खेल रहे हैं, ईरान के काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है, राइट कॉर्नर पर से खेलेंगे, लक्की शर्मा भी राइट कॉर्नर पर खेलेंगे, ठीक है। साहिल भाई ऑलराउंडर सेक्शन में होंगे, इनका साथ देंगे अभिषेक और अर्जुन देसवाल ये खेलेंगे भाई रेड सेक्शन में, ठीक है। अजीत कुमार और भिवानी राजपूत, ये दोनों में कोई एक आपको प्लेइंग सेवन में नजर आएगा, एक जाएगा यहाँ से सब्सिट्यूट की पिक के लिए, ज़्यादा चांस है भवानी के सब्सिट्यूट की पिक में खेलेंगे। अजीत कुमार भाई पॉसिबल सेवन में खेलते नजर आएंगे, ठीक है। और इनके बाद अगर पुनेरी पलटन का बात करें तो गौरव खत्री राइट कॉर्नर पर खेलेंगे, अवनेश हैं भाई नदराजन जे राइट कॉर्नर पर खेलेंगे, संकेत हैं जे लेफ्ट कॉर्नर पर खेलेंगे, ठीक है। मोहम्मद चनेज है जे डिफेंस में राइट कॉर्नर पर खेलते हैं, असलम इनामदार खेलेंगे, मोहित गुआट आ रहे हैं जे रेड सेक्शन में आज ट्रम्पिक में जाएंगे और पंकज मोटी खेल रहे हैं, जे एक एवरेज प्लेयर है भाई, ठीक है। राइट कॉर्नर के रेडर रहेंगे पंकज मोटी। तो ऐसा होगा पॉसिबल दोनों टीमों का सेवन। अगर कोई चेंजेस होगा तो अपडेट मिल जाएगा आपको टेलीग्राम के ऊपर। अभी बात करते हैं प्लेयर्स के बारे में, उसके बाद बनाएंगे आपके लिए एक विनिंग टीम।
दोस्तों अगर डिफेंस सेक्शन का बात करें तो अंकुश हैं, ये ज़्यादा अच्छा नहीं खेलते हैं जब जब इन्हें भाई पुनेरी पलटन के सामने खेलने का मौका मिलता है। लास्ट एटवर्ड में भी ये मोहित कुआट के सामने ज़्यादा टैकल्स नहीं कर पाए थे और इन्होंने सात फैंटेसी स्कोर रन किया था, गेटिंग ऑटो चल के माइनस में गए थे, ठीक है। वैसे इनका ओवरऑल रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा रहता है, बट मैं आज के मुकाबला में इन्हें ड्रॉप करते हुए खेलूंगा, उतना अच्छा से नहीं कर पाएंगे। रेजा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगे, जो राइट कॉर्नर पर खेलते हैं आप रेजा को ले सकते हैं यहाँ से आज के मैच के लिए जयपुर पिंक पैंथर की तरफ से। गौरव खत्री हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, लास्ट में इनका जो फैंटेसी स्कोर है वो उनासठ का रहा था और आज आपको भाई आसानी के साथ ये देशवाल को टैकल करते नजर आएंगे, ठीक है। लगभग एक से लेकर तीन के बीच का इनका आपको सक्सेस टैकल देखने को मिलेगा। राइट कॉर्नर पर खेलते हैं तो आप इन्हें मिस मत कीजिएगा, जहां से जाएंगे ट्रम्प के लिए। इनके बाद मैं अजीत कुमार सॉरी इनके बाद अगर बात करें तो नदराजन आ रहे हैं यहाँ से भाई, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगे जी आपके लिए और लगातार काफ़ी अच्छा करते हैं। बीच बीच में आप देख चुके हैं कि लगभग 140 के ऊपर का फैंटेसी कर चुके हैं, ठीक है। और इनका जो गेटिंग ऑल आउट है वो काफ़ी ज़्यादा आसान रहता है, अच्छे पुशिंग ऑल आउट के लिए जाने जाते हैं और एक से लेकर अगर दो के बीच का पुशिंग ऑल आउट करेंगे तो एक्स्ट्रा में आपको बोनस दिलाते नजर आएंगे। यहाँ से जो सेकंड बड़ी पिक रहेंगे आपके लिए और आप ट्राई कर सकते हैं भाई। इनके बाद अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेकर खेलेंगे, लकी शर्मा को राइट कॉर्नर पर खेलते हैं और वैसे कभी कभार उतने अच्छे करते नहीं हैं, अगर ये प्लेइंग सेवन में आ जाते हैं तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं, बट रिस्की टीम के लिए ट्राई कीजिएगा। शाहिल कुमार उतने सेफ नहीं है, सब्सिट्यूट की पिक में लास्ट में खेले थे, तो अगर इन्हें मौका मिलता है तो आप प्लेइंग सेवन में अगर मौका मिलता है तो आप रिस्की टीम के लिए इन्हें ट्राई कर सकते हैं। साकिब साबन भाई फ्लॉप होंगे, ठीक है, इनको लगाने का ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा, तो यहाँ से आप इनको ड्रॉप करते हुए खेल सकते हैं। और अंडर में मैं थोड़ा सा सेफ जाऊंगा, आज मोहम्मद को ले रहा हूँ, जे ट्रम्पिक में जाएंगे आज के लिए, क्योंकि लास्ट में हमने देखा था इनका रे टच और सक्सेस टैकल काफ़ी अच्छा गया था, ठीक है। 105 का यहाँ से कर रहे हैं लास्ट में फैंटेसी स्कोर, तो इंपॉर्टेंट बनेंगे आपके लिए। इनके बाद दूसरे जो हैं वो इनामदार को मैं लूँगा यहाँ से, ठीक है भाई, ये दोनों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पुनेरी पलटन का जो ऑलराउंडर सेक्शन है ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो दोनों प्लेयर यहाँ से मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप पुनेरी पलटन के ट्राई कीजिएगा। अगर इनमें से कोई ड्रॉप होता है तो भाई जो नहीं खेलेगा आप उसको निकालते हुए जा सकते हैं यहाँ से सुनील कुमार के साथ में, अगर इनमें से कोई ड्रॉप होगा। अगर दोनों खेलते हैं तो वेल एंड है, वैसे हमें दो ऑलराउंडर ट्राई करने होते हैं, तो आप सेफ खेलिएगा यहाँ से कि अब से एक को ट्राई मत कीजिएगा, जी फ्लॉप जाएंगे, जी स्ट्रगल करेंगे तो आज इनको लगाने का ज़्यादा फायदा नहीं है और मैच ऑन टाइम भी इनका ज़्यादा नहीं रहता है भाई, ठीक है। तो अब से एक को आपको आज ट्राई नहीं करना है। रेड सेक्शन से जो इंपॉर्टेंट है यहाँ से भाई मोहित आ रहे हैं, ठीक है। अर्जुन देसवाल को मैं ड्रॉप करते हुए खेलूंगा आज का मैच, बट मोहित काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक ऑलराउंडर भी ट्राई सॉरी एक रेडर भी ट्राई करेंगे तो आप मोहित को ही ट्राई कीजिएगा। इनके साथ मैं अजीत को रखूँगा, ठीक है। अजीत कुमार इनका रेट काफ़ी शानदार है और अगर ये अच्छा कर जाते हैं भाई, सिलेक्शन ज़्यादा नहीं है तो आपको रैंक करने का यहाँ से मौका मिलेगा। भवानी राजपूत सब्सिट्यूट की पिक में आ सकते हैं तो आप इन्हें ड्रॉप करते हुए खेलिएगा। पंकज मोहित को आप ट्राइबल पिक में रख सकते हैं और इनके बाद देसवाल को अगर चाहो तो आप भाई रिस्की टीम के लिए ट्राई कर सकते हैं। मैं आज ट्राई नहीं करूँगा, जी क्रेडिट के मामले भी थोड़े से महंगे पड़ेंगे, ठीक है। तो अभी बात करते हैं दोस्तों विनिंग टीम के बारे में। उससे पहले अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई पूरा टूर्नामेंट हम कवर करेंगे डीपली, pro kabaddi, युवा kabaddi एडिशन, और इसके बाद क्रिकेट की जो हमारी बड़ी लीग्स होती है उसको भी हम डीपली डिटेल में कवर करते हैं। बिना देरी के चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो अभी बात करते हैं दोस्तों आज की बेस्ट प्लेइंग सेवन के बारे में।
तो दोस्तों आज जो डिफेंस सेक्शन है इसमें मैं बहुत ज़्यादा सेफ खेला हूँ, मैंने नदराजन को ट्राई किया है और इनके बाद ये खतरे आ जाते हैं भाई, देशवाल को जो पक्का ज़्यादा डिफेंड करते नजर आएंगे, तो ये दोनों यहाँ से जाएंगे सेफ पिक के लिए। रज़ा को आप चाहो तो ऑप्शन में चेंज करते हुए खेल सकते हैं, ठीक है, बट जहाँ से मैं इनको ट्राई करूँगा क्योंकि जयपुर पिंक पैंथर की तरफ से अकेले हैं तो थोड़ा सा यहाँ से टफ टाइम दे सकते हैं मोहित घाट को, ठीक है, ये उनके सामने आपको टैकल करते नजर आ सकते हैं। ऑलराउंडर में मैं सेफ खेलते हुए भाई इनामदार को ले रहा हूँ। इसके बाद मोहम्मद चिनेज आ रहे हैं, लास्ट में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया खेले थे, ट्रम्प पिक में रहे थे। और इनके बाद रेड सेक्शन में अजीत कुमार को ट्राई कर रहा हूँ, मोहित ग्वाट से जाएंगे ट्रम्प पिक के लिए, ठीक है। तो अगर आज आप भाई जीएल के लिए ज़्यादा विनिंग टीमें क्रिएट करेंगे तो वहाँ पर अजीत को आप कैप ट्राई कर सकते हैं, इनामदार को रख सकते हैं, ज़्यादा लोग टीमें ट्राई करेंगे कैप बनने के चांस बहुत ज़्यादा कम है। रिजा को ट्राई कर सकते हैं और नदराजों को रख सकते हैं। गौरव खत्री थोड़े से कॉमन जाएंगे, बट आप अगर कंफर्ट जोन में रहकर जीएल खेलेंगे तो आप इन्हें भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप एसएल और हेड टू हेड खेलेंगे तो यहाँ से मोहित क्वाट को ट्राई कर सकते हैं, मोहम्मद चनेस को ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। ये दोनों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एसएल और हेड टू हेड आप दोनों के साथ आसानी के साथ वॉन करेंगे। तो अगर दोस्तों लाइनअप में चेंजेस नहीं किए जाते तो हम इसी प्रोडक्ट टीम के साथ खेलेंगे आज का मैच और हंड्रेड परसेंट हम वॉन करेंगे। अगर चेंजेस होंगे तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, जो टीम आपको देते हैं भैया हमेशा को लगाते हैं, हारेंगे साथ में जीतेंगे भी साथ में।